हेलो स्टुडेंट्स आज हम देखने वाले हैं कक्षा दसवी का गणित इसमें आज हम अध्याय पांच जिसका नाम है समांतर शेणिया इसके सवालों को हल करेंगे तो वीडियो श्टार्ट करने से परले यदि आपने अभी तahh हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो सबस्क्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके और वीडियो को अधिक सधिक लाइक एम शेर जरूर करें और अगर आपने अभी तख हमारे पिछले वीडियो नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में दस्वी गणित के सोल्यूशन की जो प्ले लिश्ट है उसकी लिंक दी गई है वहाँ से आप वो सारे वीडियो देख सकते हैं तो शुरू करते हैं आज कही सवाल सवाल आज हम पढ़ने वाले हैं प्रशन वाली 5.3 का पांचवा सवाल पढ़ने वाले हैं सवाल है किसी एपी का प्रथम पद 5 अंतिम पद 45 और योग 400 है पदों की संख्या और सार्वंतर ग्याद कीजिए तो सबसे पहले तो हम जो जो दिया है वो लिख लेते हैं जाता है A से यनिकि A का मान दिया है 5 अंतिम पद 45 अंतिम पद को दर्शा जाता है L से मतलब L का मान है 45 और योग 400 है योग को दर्शाते है SN से यनिकि SN का मान हुआ हमारे पास 400 अब हमें पदों की संख्या और सार्वंतर ग्याद करना है तो पदो की संख्या को दर्शाय जाता है N से और सार्वांतर को दर्शाय जाता है D से तो N और D का मान हमें ग्याद करना है तो अब हम यहाँ पे सबसे पहले N का मान ग्याद करने के लिए हम जो सुत्र लगाएंगे वो SN वाला सुत्र लगाएंगे यनि कि योगफल का योगफल के दो सुत्र होते हैं एक तो बड़ा सुत्र हम पहले सवालों में लगाज चुके हैं N बटे 2, 2A प्लस N माइनस 1 इन 2D वाला और एक और सुत्र होता है N बटे 2 कोश्टक में A प्लस L ये सुत्र होता है ये भी योगफल याद करने के लिए ये सुत्र अब ये सुत्र कब लगता है विससे जब L का मान हमें पता हो तब ये योगफल याद करने के लिए सुत्र लगता है तो यहां हमारे पास L का मान पता है इसलिए हम इस सुत्र का इस्तमाल यहां कर रहा है अब मान रखते जाएं इसे इन की जगा रखा हमने यह 400 बराबर इन का तो मान ग्याद करना है तो इन बटे 2 कोश्टक में ए, ए का मान है हमार पास 5 यह प्लस इल, इल का मान है यह 45 अब इस दो का तो हम 400 में गुड़ा कर देंगे तो यह तो हो जाएगा 800, बराबर में क्या बच्छा आप सिर्फ यहां पे इन बच्छा और गुड़े में यह 5 प्लस 45 कितना हो जाएगा 50 अब इन का मान निकालना है तो 50 को हम 800 के बटे में लियाएंगे तो 800, बटे 50 तो बराबर के पीछे क्या बच्छेगा आप इन इसमें हम अगर काटे तो एक 0 से एक 0 काट दिया और 5 से अगर काटे तो 5 एकम 5 बच्छेगा 3 तो 3 और 0 मिला के 30 बना 5 शंग 30 तो इन बराबर 16 आया हमारे पास तो ये N का मान तो ग्याद हो चुका यनि कि एक अंसर तो हमारा आ गया अब हमें D का मान निकालना है तो D का मान ग्याद करने के लिए हम अंतिम पद के लिए सुत्र लगाएंगे अंतिम पद को दर्शाते हैं L से L के लिए क्या सुत्र होता है सुत्र होता है A plus N minus 1 into D अब आप सोच रहोंगे कि यह सुत्र तो N वापद के लिए होता है तो N वापद और अंतिमपद दोनों के लिए एक ही सुत्र है N वापद मतलब A N का मान गयाद करने के लिए भी यही सुत्र होता है A plus N minus 1 into D और अंतिम पद यानि की L का मान ग्याद करने के लिए भी यही सुत्र होता है तो इस सुत्र का इस्तमाल करके हम यहाँ पे किस का मान निकालेंगे लेकिन D का तो अब मान रखें अगर इसमें हम तो L का मान हमारे पास कितना है? 45 है बराबर A का मान था हमारे पास 5 लिख दिया D को अब अब इस पेतालिस को हमने इसे लिखा है बराबर में 5 भी ऐसे ही प्लस 16 में से एक घटाया तो 15 बचा और 7 में क्या है गुणे में D अब D का मान निकालना है तो ये D वाली संख्या हम एक तरफ कर देंगे बिना D वाली दूसरी तरफ तो ये 15 D हम आगे लियाते हैं तो ये प्लस की जगा मानस का 15 D हो जाएगा और बराबर के पीछे 5 तो पहले से ही इस 45 को पीछे लियाते हैं तो ये प्लस की जगा मानस का हो गया अब ये मानस 15 D बराबर इन्हें घटाएंगे हम तो बचेगा 40 लेकिन बड़ी संख्या माइनस की थी इसलिए ये माइनस का रहेगा अब माइनस से माइनस को तो हम केंसल कर देंगे तो D बराबर हमारे पास बचेगा 40 और ये 15 ले आएंगे 40 के बटे में अब काटे हैं अधि हम तो 5 से कटेगा ये 15 तिया 15 और 58 40 तो D बराबर हमारे पास 8 बटे 3 तो ये D का मान यहाँ पर ग्यात हो चुका हमारे पास तो N का मान 16 आया था और D का ये 8 बटे 3 तो अब आखरी में हम आंसर लिख लेते हैं अतह एपी के पदो की संख्या 16 वह सार्वांतर कितना है सार्वांतर 8 बटे 3 है ये आंसर आ चुका हमारे तो आप चाहे तो आप इसका स्क्रिंशॉट ले सकते हैं पहले यहां तक स्क्रिंशॉट ले लिजिए फिर ये बचया वाजता और फिर ये लास्ट की कुछ इस्टे पर तो आप अगले सवाल के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद